नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। और शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर की। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि भाई सैटरडे को शायद बस क्लास नहीं चली थी, जहां तक मैं जानता हूं कि सैटरडे को क्लास नहीं चल पाई थी। फिर संडे और आज हम लोग साथ में हाजिर हैं। ठीक है मेरे भाई, आज हम लोग साथ में हाजिर हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और देखते हैं कि आज के सेशन में क्या रहेगा स्टूडियो में। ठीक है, तो आज के सेशन में क्या रहेगा स्टूडियो में, तो सभी को बधाई, आप लोग ने अपनी लड़ाई जीती और उसके ऊपर भी बात किया जाएगा, लेकिन उससे पहले आज करंट अफेयर पे जरूर फोकस किया जाएगा, जो हम लोग का सबसे मेन, सबसे मूल काम है। मुश्किलें तब आती हैं जब आप हार मानते हैं और विजय तब मिलती है जब आप इन मुश्किलों का सामना करते हैं। कुछ इसी तरीके का पिछला दो तीन दिन रहा, तेईस तारीख से लेकर आज छब्बीस तारीख हो गई और आती रही मुश्किलें। मजा आया लखनऊ के इको गार्डन में, मुश्किलों से भिड़ा गया, आनंद लिया गया और बड़ा अच्छा लगा कि यार ये बहुत मज़ेदार हो रहा है, बड़ा अच्छा हो रहा है कि हम लोग जूझे पड़े हैं, जूझे पड़े हैं। संघर्ष को भी मज़े के तौर पे लेना चाहिए और फिर जब जीते तो और अच्छा लगा। मतलब हमें, मैं व्यक्तिगत तौर पे बताऊं कि जो यूपी पुलिस के लिए धरने में हम लोग गए थे, उसमें हमको व्यक्तिगत तौर पे लग रहा था कि ये बात मंडे तक खींचेगी, लेकिन अचानक संडे को हम लोगों की जीत हुई तो ये अच्छा लगा। ठीक है ना, तो ये बड़ा अच्छा रहा कि भैया ये मज़ेदार हो गया है। चलो अब शुरुआत करते हैं। सर आपकी चाय, हाँ तो एक कप पी ले रहे हैं भैया। देखो चाय तो आ जाती है लेकिन समय नहीं रहता कि चाय पिए। हम्म, अच्छी बनी है, हाँ गुड। तो देखो दो बार पी लिए, तीसरी बार पी के चाय रख देंगे क्योंकि पढ़ाना ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, अच्छी लग रही है चाय, ठंडी हो जाएगी भाई, ठीक है ना। हाँ अरे हम आ गए तो अतुल सर भी आ ही गए ना, हम दोनों साथ ही साथ होते हैं ना। अतुल सर भी आ गए, ठीक है ना, अतुल सर भी आ गए हैं, हम भी आ गए हैं। शाम से आपकी जीडी वाली क्लासेस वगैरह सब प्रॉपर चलने लगेंगी। निम्न में से किस स्थान पर चौथे शीतकालीन खेलो इंडिया का आयोजन किया गया? आपको पता होगा कि ये क्वेश्चन हम लोग बीस उस तारीख को पढ़े थे एक बार फरवरी के फ्री में। तो देखो आयोजन तो इस बार इसका किया गया गुलमर्ग और जम्मू कश्मीर में, and Jammu and Kashmir, Ladakh, Jammu and Kashmir, यहाँ पे ये दो फेज में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए इस पे थोड़ा समय देना पड़ेगा, जरा समझना। ये दो फेज में खेला गया है। एक तो अभी खेला गया है 21 से 25 फरवरी, ये कल खत्म हो गया है, ठीक है ना, 21 से 25 फरवरी। और एक फेज इसका और खेला गया था, जब ये खेला गया था 2 से 6 फरवरी, ठीक है ना, 2 से 6 फरवरी। तो इस बार का ये दो फेज में खेला गया है। जब 2 से 6 फरवरी में खेला गया था तो दो खेल हुए थे, और जब 21 से 25 फरवरी में खेला गया तो चार प्रकार के खेल हुए थे। इस बार का जो खेलो इंडिया शीतकालीन खेल रहा, ऐसा पहली बार हुआ लल्ला जब ये गुलमर्ग में आयोजन हुआ, लद्दाख में। लद्दाख में अगर इस खेलो इंडिया शीतकालीन खेल की बात करें तो ये 2020 में शुरू हुआ है, और इस बार कौन सा संस्करण था? चौथा संस्करण। ये जो चौथा संस्करण हुआ है मेरे भाई, ये हुआ है आपके 2024 में। 2020 में स्टार्ट, 2024 में चौथा संस्करण। कल इसका फाइनल रिजल्ट भी आ गया। तो देखो इसमें फर्स्ट पोजीशन पे आई है पदक तालिका में आर्मी, ठीक है ना। दो आर्मी को कुल 21 पदक मिले हैं, 21 पदक। आर्मी फर्स्ट पोजीशन पे है 21 पदक के साथ। सेकंड पे कर्नाटक, फिर महाराष्ट्र, ठीक है ना। सेकंड पोजीशन कर्नाटक की है और थर्ड पोजीशन पदक तालिका में महाराष्ट्र की है। चूंकि ये आपके देखो आर्मी का ये है कि वो पूछ सकता है आपसे कितने ब्रोंज, कितने आपके सिल्वर और कितने गोल्ड। याद रखना 10 आर्मी ने गोल्ड जीते हैं, 5 आर्मी ने कितने जीते, सिल्वर जीते हैं, और 6 आर्मी ने जीते हैं आपके ब्रोंज पदक। तो इसके ऊपर जी लिख दे रहा हूं, इसके ऊपर एस लिख दे रहा हूं सिल्वर मेडल, और इसके ऊपर ब्रोंज मेडल। हालांकि हो सकता है आपसे कर्नाटक, महाराष्ट्र इनका पूछ दे 11, 22, 17, ये जीता है 11, ये जीते हैं 22। अब आप कहोगे सर ये 11 पदक जीतने वाला कर्नाटक दूसरे पोजीशन पे कैसे? इसलिए है मेरे भाई क्योंकि इसने 9 गोल्ड जीत लिए हैं, इसने सिल्वर एक भी नहीं और ब्रोंज आपके 2 जीत लिए हैं, ठीक है ना। बल्कि वे ये सिल्वर 2 जीता है, सिल्वर 2 ब्रोंज 0, सिल्वर 2 जीता है। जब भी इस तरीके का आयोजन होता है उसमें गोल्ड मेडल की संख्या के आधार पे, भले ये 22 पदक टोटल जीते हैं, लेकिन इनके 22 में गोल्ड की संख्या केवल 7 है।
तो गोल्ड के आधार पे फर्स्ट सेकंड थर्ड तय किया जाता है। तो ओवरऑल आर्मी फर्स्ट पे है, गोल्ड में भी ज्यादा है और टोटल पदक में भी ज्यादा है। इसका मतलब है कि चौथे इंडिया के शीतकालीन। अच्छा, मैंने तुम लोगों को इसका वो बताया था शुभंकर। शुभंकर क्या है? सिन ए सी, ऐसे ये है इसका शुभंकर, जो कि एक हिम तेंदुआ है, सिन ए सी, ठीक है ना, सिन ए सी। ये क्या है? हिम तेंदुआ है। अनुराग ठाकुर जी ने इसका आ, मतलब कि उद्घाटन वगैरह किया था खेल से पहले, तो ये बात। तो अब कोई कंफ्यूजन I think इस क्वेश्चन में नहीं रह गई, ठीक है ना, आ, नहीं रह गई। आ, तो ये ठीक है, हो गया। चलो अगले पॉइंट पे आएंगे। तो यही सब हुआ शीतकालीन। एक स्टूडेंट इसमें लिख रहे हैं, सर आप जब लखनऊ में थे तो आपने कोई जॉब के लिए बोला था। जब हम लखनऊ रैली में थे कई स्टूडेंट आकर के मिले थे। अड्डा का वहां पे ऑफिस भी खुला हुआ है, समिट बिल्डिंग विभूति खंड में, वहां इंटरव्यू भी चल रहा है, सातवें या आठवें फ्लोर पे अड्डा का ऑफिस है। तो जो लखनऊ के हैं वो जाके इंटरव्यू दे सकते हैं। उस दिन बल्कि दो चार स्टूडेंट, जैसे आंदोलन चल रहा था, लेकिन अब दो चार स्टूडेंट, सर वो लखनऊ में इंटरव्यू कहाँ चल रहा है, तो हमने बताया चले जाओ यहाँ से सात आठ किलोमीटर दूर। हम लोग का आंदोलन इको गार्डन में था, तो दो चार बच्चे गए। शाम को जब हम मतलब अड्डा के गेस्ट हाउस पे होटल पे रुकने गए तो हमें अड्डा के मेंबर्स ने बताया कि सर दो चार स्टूडेंट्स आपका नाम बता करके इंटरव्यू देने आए थे, दो या तीन आए थे और उनमें से एक दो लोग का हो भी गया। हम कहे चलो भैया आए थे आंदोलन में, एक नौकरी भी लेके चले गए, तो अच्छी चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई पांडे करके एक लड़का था और एक और कोई लड़का था, आ, वो भी दो तीन लोग गए थे मेरे नाम पे इंटरव्यू देने, उसमें से दो अपना क्वालिफाई भी कर गए, अच्छी चीज थी। तो आगामी खेल, निम्न में से किस दिन विश्व स्काउट दिवस मनाया जाता है? एसएससी के पेपर में कई बार पूछा है स्काउट आंदोलन। ये देखो जो एसएससी रेलवे वाले पेपर होता है ना, स्काउट आंदोलन कब शुरू हुआ था, हमेशा याद रखना स्काउट आंदोलन 1907 ईस्वी में हुआ था। स्काउट आंदोलन, स्काउट आंदोलन की शुरुआत 1907 में, और ये पीक पर कब आया? प्रथम विश्व युद्ध के बाद। स्काउट के रॉबर्ट बेडेन, ठीक है ना, रॉबर्ट बेटेन को संस्थापक माना जाता है। ये व्यक्ति जो है इसको, वैसे तो इसके नाम के आगे लॉर्ड भी लगा है, लगा दो, ये कौन सा भारत पे शासन किया है, लॉर्ड रॉबर्ट बेडेन। ये व्यक्ति स्काउट का संस्थापक माना जाता है, ठीक है, फाउंडर माना जाता है। इस व्यक्ति ने ही 1907 में स्काउट पे आंदोलन किया। उसके बाद देखो 1922 ईस्वी में वर्ल्ड वार जब 1919 तक समाप्त हो गया था, तो 1922 ईस्वी में एक बड़ा मीटिंग हुआ डेनमार्क के कोपनहेगन में कि क्या स्काउट जैसी सुविधा देनी चाहिए।
इस मीटिंग का रिजल्ट बहुत जल्द आ गया उसी वर्ष, और इस मीटिंग के रिजल्ट के आधार पर तय किया गया कि 1926 में पहली बार 22 जनवरी को यह मनाया जाएगा। तो 22 फरवरी, तो लोगों ने पूछा भैया 22 फरवरी को यह क्यों मनाया जाएगा, पहली बार मनाया गया। तो आंसर आया कि देखो भाई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में 22 फरवरी के दिन, 22, अब तुम लोग अपने भारत की क्रांति से मत जोड़ लेना, इस व्यक्ति का जन्म हुआ था लॉर्ड रॉबर्ट बेडेन का। तो बेडेन का बर्थडे पड़ता है, इस वजह से हम इस डे को क्या करेंगे, बर्थडे, ठीक है ना, बर्थडे पड़ता है, इस वजह से हम इस दिन को मनाएंगे। क्लियर हुआ? यहां से 4 से 5 प्रश्न बनेंगे लल्ला। देखो पढ़ो इतने आराम से, इतने आसानी से कि वो भूल ही ना पावे। क्लियर है? अच्छा, ये अब करंट अफेयर में एक बात तो और पूछ सकता है, 22 जनवरी ठीक है, कब मीटिंग हुई, कब आंदोलन हुआ, इसका संस्थापक कौन है, किसकी याद में मनाया जाता है, और अगर पेपर टफ किया तो आपसे यह पूछ देगा कि इस बार 2024 में जो विश्व स्काउट दिवस मनाया गया है उसकी थीम क्या है, scouts for a better world, याद रहेगा। अब मैं शॉर्टकट में आ, अब ये scouts for a better world, ठीक है ना, बेटर वर्ल्ड, ये मेरे लल्ला इसकी थीम रहेगी 2024 वाले की। सब लोग इसको ध्यान रखोगे, ठीक है, क्लियर है। चलो अगले क्वेश्चन पे आएंगे। तो ये तुम लोग भी अब हमको लगता है स्काउट स्काउट के कोई इसमें मेंबर हो, मेंबर हो तुम लोगों को आज मैं 4-5 छोटी छोटी घटनाएं अपने लखनऊ यात्रा की बताऊंगा। ये भी बताऊंगा कि कैसे मैं बेइज्जती बेइज्जती महसूस कर रहा था। मुझे अब तुम ही लोग बताओगे कि आदतों में सुधार करनी है या नहीं। मतलब मेरे साथ क्या है ना कि जैसे हम जो कर रहे हैं हमको लगता है ये ठीक है, मतलब वो देसीपन, हम लोग बेसिक तो मैं खुल के कहता हूं तो देहात का, पिता तो किसान रहे हैं, पला बढ़ा तो ऐसे ही फैमिली में हूं, किसान फैमिली में, तो वो जो अंदर की बात है वो बनी रह जाती है, चाहे आप एयरपोर्ट पे हो और चाहे आप पता नहीं किस हाईटेक जगह पे हो, वो मेरे साथ हो रहा है। और इस बार Atul sir, Pawan sir, Sahil Tiwari sir, ये सब मिलके मेरा बहुत मजा लिए हैं। <clears throat> बताता हूं, ये देखो एड्स ओड्स ना हो तुम लोग को बचे रहना। खाली एड्स असुरक्षित सेक्स से नहीं होता है, ये इंजेक्शन लगा देने से, ब्लड चढ़ा देने से, उससे भी होता है। नहीं खाली ऐसे ही बने हुए हैं कि अरे खाली असुरक्षित सेक्स से नहीं, कई माध्यम होते हैं एड्स के। एड्स में भी याद रखना टी लिम्फोसाइट प्रभावित होता है, ठीक है ना, टी लिम्फोसाइट्स प्रभावित होता है जब किसी व्यक्ति को एड्स होता है। तो भारत में पहले गति शक्ति अनुसंधान, ठीक है ना, गति शक्ति अनुसंधान चेयर का शुभारंभ किस राज्य में किया गया बताइएगा। भारत के पहले गति शक्ति अनुसंधान आ, का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? <clears throat> देखो भारत के पहले गति शक्ति अनुसंधान का जो शुभारंभ किया गया है नॉर्थ ईस्ट के हिसाब से, that is in Meghalaya.
एक्चुअली गति शक्ति योजना क्या है और गति शक्ति यूनिवर्सिटी क्या है और गति शक्ति अनुसंधान क्या है, तीनों में अंतर है। सबसे पहले तो ये याद रखना, गति शक्ति योजना की अगर बात करें तो ये प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना की बात करें तो 2021 में आई थी भारत को इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करते हुए ही जो भारत का एक मंत्रालय था नेशनल रेल एंड वो क्या था transportation limited, university type industry type का था, उसको रीनेम किया गया। किसको? नेशनल रेल एंड ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है ना, उसको रीनेम किया गया और नाम दिया गया गति शक्ति विश्वविद्यालय। क्या नाम दिया गया? गति शक्ति विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी। ये भारत में अपनी तरह का रेलवे के अनुसंधान के लिए पहला यूनिवर्सिटी खुला वडोदरा में। धीरे धीरे रेलवे की चीजें और आगे बढ़ी, अब उसमें और रिसर्च और इनोवेशन की जरूरत थी, तो हुआ यार एक तो नॉर्थ इंडिया और इधर को देख लेगा वडोदरा गुजरात साइड वाला, नॉर्थ ईस्ट के वो सेवन सिस्टर्स अष्ट लक्ष्मी तितली अभी बना है ना उसका शुभंकर, उसके लिए क्या किया जाए तो वो खोला गया आपके मेघालय में। वहां पे आपके सर्बानंद सोनोवाल जी पहुंचे, इन्होंने बाकायदे इसका उद्घाटन किया गति शक्ति अनुसंधान पीठ का, ठीक है ना, अनुसंधान पीठ का इन्होंने बाकायदे उद्घाटन किया। अब ऐसे तो इस बार जब मैं <clears throat> पहुंचा था कहाँ, तो लखनऊ, तो कई घटनाएं हुई, जैसे उनमें से एक क्वेश्चन के बाद एक बता दे रहा हूं। जब ये भी यही दिल्ली एयरपोर्ट पे पहुंचा था तो वहां पे बड़ा विधिवत ऐसे ऐसे करके सब चेकिंग करते हैं, तो चेकिंग हो रही थी तो एक पुलिस वाले जो मतलब हेड वेट थे वो पीछे पीछे पड़े थे। मैं भी उनको देख रहा था कि यार ये आ, पीछे पीछे क्यों ये व्यक्ति मेरे ही पीछे पड़ा, हमको लगा ये मैं तो ऐसा बेल्ट ही तो लगाया हूं, कुछ हाथ में तो लिया हुआ नहीं हूं। फिर लेकिन वो दौड़ते हुए एक और दो आए। फिर जब मैं ऐसे अपना फ्रिक्सिंग जैसे चेक होता है ना, that's called frisking, check वेक हो करके जैसे ही मैं एक स्टेप आगे बढ़ा वो आके रोक दिया, रुकिए सर। तो टेंशन नहीं हो जाएगी तुमको कि एयरपोर्ट पे तुमको सीआईएसएफ वाले आके रोक दिया, रुकिए सर रुकिए, वो भी दौड़ते हुए आकर के हम रुक गए, हम हतप्रभ हो गए, अरे यार ये क्यों रोक दिए हैं। अतुल सर लोग भी ऐसे देखने लगे कि क्या हो गया, ये आशुतोष को ऐसे क्यों रोक दिया गया। फिर वो आके बोले सर मैं आपका स्टूडेंट रहा हूँ सर, प्रणाम सर, मेरा ऐसे ऐसे मैं सर यहाँ हेड हो गया हूँ। अब हम बड़ा लंबा सांस ले, हाँ अब ये ठीक हो रहा है। फिर उसके बाद हम बोले हाँ हाँ ठीक है ठीक है कोई बात नहीं। बोले सर ये हमारी यूनिट के लोग भी आपसे सर करंट अफेयर पढ़ते हैं, हम लोग के इंटरनल जॉब प्रमोशन में बहुत काम आता है सर, और सर प्लीज़ एक फ़ोटो हो जाए। हम कह रहे यार तुम इधर जान लेने पे उतारू थे, एयरपोर्ट पे तुम दौड़ रहे हो पीछे पीछे। कहा नहीं सर हम आपको दूर से देखे ना तभी हम अपने यूनिट के दो जवान उसके देखो वो शायद आशुतोष सर है एयरपोर्ट पे। तो वो आए, फिर वो लोग फोटो वोटो, फिर फोन नंबर लिए।
अब मैं उस दिन का भी वेट कर रहा हूं जब वो फोन करके बोलेंगे हेलो मैं सीआईएसएफ हेड ये बोल रहा हूं, तो उस दिन अगर मैं बात भूल गया तो मैं तो सीआईएसएफ का हेड क्यों फोन कर रहा है, क्या बात हो गया है। लेकिन हालांकि मैं, उन्होंने मेरा नंबर सेव किया, मैं उनका नहीं किया। तो एक दिन और घबराहट होनी है अचानक कि ये क्यों फोन कर रहा है। तो फिर उन्होंने कहा सर मेरा वो शॉर्ट शॉर्ट्स, मैंने छोटा सा एक वीडियो भी बनाया, लेकिन बोले सर ऑन ड्यूटी हूँ, एयरपोर्ट पे हूँ सर, आप मेरा वो शॉर्ट्स वगैरह मत डालिएगा। हमने कहा अगर बाय the वे डाला तो आपका चेहरा ब्लर रहेगा और आपका ये जो नाम प्लेट होता है वो भी ब्लर रहेगा। तो फिर बोले सर आप सुबह सुबह, हो सकता है वो इस समय मुझे सुन रहे हो, तो सर अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मैं आपको कहना चाहूंगा यार उस दिन आपको दौड़ के नहीं आना चाहिए था, किसी से मिला करिए तो रिलैक्स होके मिला करिए। अगला अगर कमजोर दिल का रहा एयरपोर्ट पे तो खत्म। समझ, हाँ हो सकता है वो सर आपकी खुशी रही हो, आपके यूनिट के लोगों को खुशी रही हो, लेकिन वो खुशी मेरे अंदर घुसी ना, तो ऐसा नहीं होना चाहिए सर, थोड़ा सोच समझ करके। और इस बार जितना मतलब ये इंसिडेंट हो सब एयरपोर्ट पे ही हो रहा था, समझ रहे हो। लौटते समय भी एयरपोर्ट पे जब आप फ्लाइट से उतरते हो तो बस वगैरह खड़ी रहती हैं फ्लाइट से आपको लाने के लिए पीछे, मतलब जहां से आपको एग्जिट करना है, वहां भी जब बस में एंट्री ले रहे थे तो अतुल सर लोग पीछे पीछे थे, एक दो लोग लंबे चौड़े दौड़े दौड़े वो भी आए, वो पीछे आशुतोष सर आशुतोष सर, तब तो हम रिलैक्स थे क्योंकि वो लोग यूनिफॉर्म में नहीं थे। फिर वो दोनों बोले, हम बोले हाँ भाई आप कौन? बोले सर हम लोग बीएसएफ में हैं और मैं गोरखपुर का रहने वाला हूँ। उनका नाम नंद किशुन था, नंद किशुन और एक और थे। तो वो लोग बोले सर हम लोग बीएसएफ में हैं और मेरी गोरखपुर से आए हैं दिल्ली सर, और दिल्ली से जा रहे हैं आइजोल, हमारी पोस्टिंग है सर वहां पे, तो वही अब कल यहाँ से फ्लाइट है सर, आइजोल जाएंगे, आपसे सर हम पढ़े जीएस, वरदान बैच का नाम ले रहे थे और करंट अफेयर। तो भी अच्छा लगा कि यस मेरे स्टूडेंट बॉर्डर से लेकर के एयरपोर्ट तक हैं और बड़ा अच्छा लगा। फिर उनसे तो भाई नॉर्मल यूनिफॉर्म में नहीं थे तो उनसे बातचीत करने का मौका मिला। धीरे धीरे मैं ये महसूस कर रहा हूं, जैसे हम लोग पापा की एज में होते थे नहीं सोचते इनका परिचय इनसे कैसे इनसे कैसे, ऐसे ही धीरे धीरे बढ़ता है। मैं उम्मीद करता हूं कि एक दिन तुम लोग उस स्थिति उस पोजीशन में पहुंचोगे। थोड़ा सा डरा ही देना, पीछे ही दौड़ के आ जाना वर्दी में, लेकिन कोई बात नहीं, आके मिल लेना, अच्छा लगेगा। और चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा एशियाई देश कार्यस्थल पर हिंसा और उत्पीड़न को खत्म करने वाला पहला देश बन गया है? ठीक है ना, पहला देश बन गया है। तो मैं आपको बताऊं वो पहला देश कौन बना है? फिलीपींस। फिलीपींस को नाम सुनने पे ऐसा लगता है कि क्या ये मुस्लिम कंट्री है? नहीं, ये मुस्लिम कंट्री नहीं है। यहाँ की आबादी में क्रिश्चियनिटी ज्यादा है, पांच छह परसेंट यहाँ पे मुस्लिम है। कार्यस्थल पे यौन हिंसा और उत्पीड़न से मुक्ति, इसके लिए एक संस्था है जिसका नाम है इंटरनेशनल Labour Organisation, International Labour Organisation, ये जो संस्था है ये 1919 ईस्वी में बनी थी। इसने अपना पूरा संविधान बनाया हुआ है, पूरा चार्टर बनाया हुआ है और उस चार्टर के चार्टर संख्या चार्टर संख्या 190 में इस संस्था ने यह बताया है कि ऐसा क्या क्या हो कि हम कह सकते हैं कि यह स्थल हिंसा से फ्री है, यौन हिंसा से या उत्पीड़न से। कई बार ऐसा होता है कि कार्यस्थल पे लड़कियां काम करती हैं, पुरुष, कई बार उनके बॉस, कई बार सहकर्मी, तो कई बार वो खुद उसमें इन्वॉल्व होती हैं और फिर बाद में यौन हिंसा, उत्पीड़न या किसी भी प्रकार के हिंसा से पीड़ित होती हैं। तो चार्टर संख्या 190 में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के नियमावली दी हुई है। उन मानकों को जो देश सही से पूरा करता है उसको कहा जाता है कि भैया आपके यहां ऐसा नहीं है। मतलब बातचीत में टीज न करना, छूना छाना, शोषण किसी प्रकार का, मानसिक, शारीरिक, आर्थिक, इन सारे चीजों से फिलीपींस को एशिया का पहला देश घोषित किया गया है कि जहां कार्यस्थल, मतलब जहां वो जॉब करते हैं उनसे वो फ्री हैं। तो ये फिलहाल फिलीपींस का झंडा। फिलीपींस की अगर बात करें तो फिलीपींस के जो राष्ट्रपति हैं मार्कोस, वो बड़े फेमस हैं, ठीक है ना, आ, वो बड़े फेमस है। बी मार्कोस फिलीपींस के राष्ट्रपति का नाम है, ठीक है ना। फिलीपींस के राष्ट्रपति का नाम क्या है? बी मार्कोस। ये व्यक्ति फेमस चल रहा है, इसलिए इनको थोड़ा ध्यान रखना, मैं भी कि आपसे ये पूछ दे। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ये एक ऐसी संस्था है, ये एक ऐसी संस्था है जो यूनाइटेड नेशन से पुरानी है, ठीक है ना, यूनाइटेड नेशन से पुरानी है। यूनाइटेड नेशन 1945 में बना है और ये आपके 1919 में बना है। एक्चुअली यूनाइटेड नेशन बना है लीग ऑफ नेशन की जगह। किसकी जगह? लीग ऑफ नेशन की जगह। और इस लीग ऑफ नेशन की जगह United Nation, League of Nation 1919 में बना था, ठीक है। तो ये दोनों बातें आपको थोड़े मेरे भाई मेरे दोस्त ध्यान रखनी पड़ेगी, बना करके रखनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो चलो अगले पॉइंट पे आते हैं और देखते हैं। ये कभी-कभी स्टैटिक में खूब पूछता है, भारत का दौरा करने वाले पहले अमेरिकी राष्ट्रपति आइजन our, ठीक है ना, आइजन our. अगले क्वेश्चन पे भी जाते हैं और देखते हैं अगला क्या रहेगा। मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2024 को निम्न में से किस देश में आयोजित किया जाएगा? मैं आपकी जानकारी के लिए, वैसे ये होता क्या है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस, मैं बताऊं, दुनिया की जितनी भी टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई बड़ी बड़ी टेक कंपनी है मेरे लल्ला, वो यहां पे जुटती हैं और आने वाले साल में वो क्या नया टेक्नोलॉजी लाने वाली हैं उसको दिखाती हैं। मतलब ये टेक कंपनियों का एक व्यापार शो है, ठीक है ना। वो अपने जिसमें इस व्यापार शो में वो क्या करती हैं, अपने लेटेस्ट प्रोडक्ट को दिखाती हैं, लेटेस्ट प्रोडक्ट।
ठीक है ना, कि हमारी कंपनी इस साल नया क्या करने वाली है। तो मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का स्पेन के बार्सिलोना में आयोजन हो रहा है, ठीक है ना, बार्सिलोना में। इस बार तुम लोग को दो चीज मैं अभी बता दे रहा हूं जो सबसे ज्यादा चर्चा में है। एक कंपनी है, तुम लोग उसका नाम बड़े अच्छे से जानते होगे, शाओमी, ठीक है ना। ये ये कंपनी अब इलेक्ट्रिक कार इस बार ये लाने वाली है, इलेक्ट्रिक कार। अभी तक ये मोबाइल के फील्ड में थी, लेकिन अब ये इलेक्ट्रिक कार लाने वाली है। तुम लोगों ने एक कंपनी का नाम सुना होगा, लेनोवो। ये कंपनी ट्रांसपेरेंट लैपटॉप, ठीक है ना, ट्रांसपेरेंट लैपटॉप, ये अपना नया टेक्नोलॉजी क्या ला रही है कि अब आप लैपटॉप का पूरा ट्रांसपेरेंट देख सकते हो। तो मैंने क्या कहा कि मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस क्या है, टेक कंपनियों का एक व्यापार शो है जिसमें वो अपने लेटेस्ट प्रोडक्ट को दिखाते हैं। स्पेन के बार्सिलोना में हो रहा है। अब ये जो आपके शाओमी है, ये शाओमी ये कार ला रही है इलेक्ट्रिक। लेनोवो क्या ला रही है, ट्रांसपेरेंट लैपटॉप की, लैपटॉप के आर पार तुम पूरा देख लोगे, लगेगा ही नहीं कि हाथ में कुछ है, अगर उसको ऐसे पकड़े हो तो लगेगा उंगली उसी में धसी हुई है। कुछ इस तरीके के प्रोडक्ट्स के लिए मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन होता है। अब बताओ, आज के बाद भूलोगे कि सर मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस क्या होता है या ये कैसे आयोजन होता है? ये 26 तारीख से शुरू हो रहा है लल्ला, मतलब आज आज 26 है ना, हाँ, आज से शुरू होकर के 29 फरवरी तक ये चलेगा मेरे भाई, ठीक है ना, 29 फरवरी तक ये चलने वाला है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस। ये इलेक्ट्रिक कार जो ला रही है एस यू सेवन ला रही है शाओमी, ठीक है ना। आप देखो मजेदार चीज है ना। अच्छा, यहां हम लोग जाके बैठते तो देखते ना कौन कंपनी कैसा मोबाइल लाएगी, क्या नया। मैं बहुत एक्साइटेड हूं लेनोवो के ये ट्रांसपेरेंट लैपटॉप के बारे में जानने के लिए। अब देखते हैं क्या होगा। देख रहे हो भीड़ उड़ लगा है, यही सब है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस। आज से पहले मुझे भरोसा है कि तुम लोग रटे होगे मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस, अब तुम लोग को एक्साइटमेंट रहेगा कि यार ये नई नई टेक्नोलॉजी, पूरे विश्व में यही एक ऐसा मेला है मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का जिसमें आपको यह पता चलता है कि इस वर्ष कौन सी कंपनी कौन सा बड़ा अपडेट लाने वाली है। ठीक है मेरे भाई, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। ये कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। चौदहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता विशाखापत्तनम में हुई। साब की पहली बैठक, सामाजिक लेखा परीक्षक सलाहकार निकाय की पहली बैठक नई दिल्ली में। तिरसठवीं सेंट्रल जियोलॉजिकल प्रोग्रामिंग बोर्ड की बैठक भोपाल में। विश्व सरकार शिखर सम्मेलन दुबई में। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो नई दिल्ली में। अब बैठक से क्वेश्चन है तो बैठक से रिलेटेड और भी क्वेश्चन। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? एक्चुअली वित्त मंत्रालय, सर इस केंद्रीय उत्पाद विभाग इसको देखता कौन है? याद रखना वित्त मंत्रालय, वित्त मंत्रालय के अंतर्गत वित्त मंत्रालय का राजस्व विभाग इस दिवस को बड़े ही धूमधाम से मनवाता है और वही इसको देखता है। ये किसके अंतर्गत आता है? एक क्वेश्चन एसएससी में खूब पूछता है।
ये खूब पूछता है कि केंद्रीय उत्पाद शुल्क को कौन सा डिपार्टमेंट, कौन सा मंत्रालय देखता है। मंत्रालय पूछे तो आपके वित्त मंत्रालय, डिपार्टमेंट पूछे तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट, वित्त मंत्रालय का रेवेन्यू डिपार्टमेंट। एक्चुअली 1944 की बात है जब केंद्रीय उत्पाद शुल्क एवं नमक अधिनियम, केंद्रीय उत्पाद शुल्क अधिनियम आया था। कब आया था सर? ये एक्ट आया था केंद्रीय उत्पाद शुल्क का, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी, ठीक है ना, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी से रिलेटेड एक्ट आया था 1944 में। तभी से उसी की याद में केंद्रीय उत्पाद शुल्क सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के याद में जो नियम एक्ट अधिनियम आया था, तब से ये कहा गया कि भैया ये हम मनाएंगे प्रतिवर्ष 24 फरवरी को। चूंकि 24 फरवरी को मैं बार बार कह रहा हूं लल्ला, मैं एब्सेंट था लखनऊ में, यूपी पुलिस आंदोलन में था, तो वहां पे अगले पॉइंट पे आएंगे तो सेंट्रल एक्साइज डे 24 फरवरी को मनाया जाता है, जरूर याद रखिएगा। वित्त मंत्रालय का राजस्व विभाग के अंतर्गत ही आता है, ये मैंने यहां लिख दिया। यह दिन 1944 में केंद्रीय उत्पाद शुल्क नमक अधिनियम की स्थापना के उपलक्ष्य में मनाया, और सेम चीज इंग्लिश में लिख दिए, ठीक है ना, सेम चीज इंग्लिश में। अगले पॉइंट पे आएंगे। अच्छा, अब अगला पॉइंट देखते हैं कि अगला क्या रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, के होयसला कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? ये एक्चुअली सच बात तो ये है कि इनका निधन 23 तारीख को ही पुष्टि हो गई थी, लेकिन समाचार फैलते फैलते कुछ दिन लगे। और इसमें मैं आपको बता दूं, ये क्रिकेटर थे, मुख्य रूप से ये कर्नाटक की तरफ से अंडर 19 और अंडर 23 दोनों खेले हैं। वर्तमान में के होयसला की उम्र 34 वर्ष थी, ठीक है ना, 34 वर्षीय के होयसला, ठीक है ना, 34 वर्षीय थे और इनका डेथ हुआ हार्ट अटैक से, ठीक है ना, हार्ट अटैक कार्डियक अरेस्ट से इनका जो है वो डेथ हुआ। अब अब बताओ, कुछ लोग कहते हैं जो लोग तेल मसाला खा रहे हैं या शराब पी रहे हैं या ऐसे, उनको हार्ट अटैक आता है। ये तो क्रिकेटर थे, फिट रहे होंगे ना, किसी भी आम व्यक्ति से ज्यादा फिट रहे होंगे के होयसला। हार्ट अटैक का किसी से कोई संबंध नहीं है लल्ला, ये कभी भी किसी को भी आ जाता है। मेरा आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अपने संबंधों को, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को जी भर के जी लो। जीवन एक बार मिला है। अब आप इसमें अपने रिश्तेदारों से, दोस्तों से, सगे संबंधियों से मुंह फुला करके रह सकते हैं या उनको माफ करना सीखिए, गले लगाना सीखिए। जीवन बहुत छोटा है। चौंतीस चौंतीस साल की एज में क्रिकेटर्स या अन्य बहुत सारे लोग हार्ट अटैक से मर जा रहे हैं। आज हम रात सोए, कल का कोई ठिकाना नहीं है। तो प्लीज इस छोटे से लाइफ को लड़ाई झगड़े अशांति में न गुजार करके, माफ करके, शांत होकर के, गले लगा करके जियो, क्योंकि एक बार जब चले गए ना, सब रह जाता है यहीं पे। तो निश्चित तौर पे अपने आप को अच्छे से सामाजिक तौर पे और मानसिक तौर पे मजबूत करते हुए चलिएगा।
फिलहाल के होयसला कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? कर्नाटक के क्रिकेटर थे, तमिलनाडु के खिलाफ खेल रहे थे और जब ये जीत गए तो उस समय ये जश्न मना रहे थे मैदान पे, तो इनको हार्ट अटैक आया, फिर हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन वहां पे इनको डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया, ठीक है ना, डॉक्टरों ने वहां पे इनको मृत घोषित कर दिया। तो वो बात आपको ध्यान रखनी होगी। अगला क्वेश्चन, अमेजन फॉरेस्ट में दुनिया का सबसे बड़ा सांप खोजा गया है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या दिया गया है? वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो अमेजन फॉरेस्ट में खोला गया, खोजा गया है मेरे भाई, एनाकोंडा, ये खोजा गया है एनाकोंडा और इसका नाम रखा गया है यूनेक्टस अकामिया। यूनेक्टस अकामिया इसका मतलब होता है, ये करीब करीब यूनेक्टस अकामिया जो है, तुम लोग एनाकोंडा हॉलीवुड की मूवी देखे होगे, ये ये करीब ये जो यूनेक्टस अकामिया, इसका नाम क्या रखा गया है? यूनेक्टस, ठीक है ना, यूनेक्टस अकामिया, अकामिया। ये दुनिया का सबसे बड़ा सांप बताया जा रहा है। इसकी लंबाई जो है वो करीब करीब 26 फीट की है, लंबाई 26 फीट है और इसका वजन 250 प्लस केजी है, 250 प्लस केजी है। ये आपके आ, अमेजन के घने पानी के नीचे पाया गया है और इसको खोजने वाले जो व्यक्ति हैं वो फ्रिंक वोंक, ठीक है ना, ये जो व्यक्ति है, ये जैसे नहीं नेशनल जियोग्राफी पे जानवरों से संबंधित, ये फ्रिंक वोंक है, ठीक है ना, फ्रिंक वोंक, फ्रिंक वोंक नाम के प्रोफेसर ने इसकी खोज की है और इसका नाम रखा गया यूनेक्टस अकामिया। वैसे मैं आपको बात करूं तो एनाकोंडा की चार प्रजाति होती है। ये बेसिकली एक एनाकोंडा है, ठीक है ना, एनाकोंडा है और एनाकोंडा चार प्रकार के होते हैं, एनाकोंडा चार प्रकार के होते हैं। उन चार प्रकार में सबसे भारी ये हरा एनाकोंडा, ठीक है ना, ग्रीन एनाकोंडा, एनाकोंडा, ये ग्रीन एनाकोंडा है। ये इसकी क्षमता ये है कि ये एक बार में मुंह खोल करके एक आदमी को प्रेशर से खींचेगा तो उसके पेट में चला जाएगा। हम ये सोच रहे थे ये यहां क्या कर रहे हैं, अगर हल्का सा इधर घूमा तो ये न्यूज बताने के लिए बचते ना, सही नहीं बता रहे हैं, ऐसे चलते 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 हट, आओ अंदर आओ, अब इसी के अंदर रिपोर्टर बने रहना, ठीक है ना, हरा एनाकोंडा। चलो तो ये है, यह वास्तव में उत्तरी हरा एनाकोंडा है। मैंने बताया ना चार प्रकार के एनाकोंडा होते हैं, तो वो उसमें हरा होता है, नीला होता है, इस तरीके के एनाकोंडा होते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला अगला क्वेश्चन आपको देखते हैं। हाँ।
हाँ, ये वाला देख लो, सबसे बड़ी अपवाह क्षेत्र वाली नदी अमेजन नदी है, इसी में इसका खोज किया गया है। सबसे बड़ी खाड़ी मैक्सिको की खाड़ी, सबसे बड़ी सहायक नदी मेडीरा है अमेजन की। सबसे बड़ा, अब चूंकि अमेजन में खोजा गया है तो अमेजन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको एग्जाम में काम कर सकते हैं, ठीक है ना, जो एग्जाम में काम कर सकते हैं। भारत की सबसे बड़ी हरित हाइड्रोजन उत्पादन सुविधा को किस वर्ष तक भारतीय, देखो भारत सरकार का लक्ष्य क्या है, बजट में भी और अन्य जगहों पे 2070 तक भारत को कार्बन मुक्त, ठीक है ना, कार्बन मुक्त भारत की अवधारणा हम भारतीय लोग लेकर के चल रहे हैं। ऐसी स्थिति में जब तक ग्रीन हाइड्रोजन को बढ़ावा नहीं मिलेगा, कुछ होना नहीं है। तो हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में, ठीक है ना, वी सा लाओ यहां पे लिख दे रहा हूं, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में ये खोला जा, ओपन किया गया है विशाखापत्तनम। विशाखापत्तनम के बारे में एक बात याद रखना, ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है, ठीक है, विशाखापत्तनम भारत का सबसे गहरा बंदरगाह भी है, इस चीज को भी ध्यान रखना। तो ये भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन केंद्र विशाखापत्तनम में खोला गया है। अब देखो इससे क्या होगा। अच्छा, इसके लिए जो वहां की गवर्नमेंट है वो किसके साथ समझौता की है, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के साथ। जो आपके विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश सरकार है उसने समझौता किया है इनके साथ, एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के साथ, ठीक है ना। और अब ये करीब 1200 एकड़ भूमि पे खोला जा रहा है और करीब 8 बिलियन डॉलर इस परियोजना का मूल्य है, लागत आएगा। अगला पॉइंट ये भी कुछ देख लीजिए कि सबसे बड़ा कॉरिडोर, ये जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लिखी रहती है ना, बहुत काम की होती है। और इस क्लास की पीडीएफ तुरंत मत खोजा करो, एक दो घंटे के बाद लेक्चर के नीचे जब यूट्यूब पे पहुंच जाता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, इस पीडीएफ को डाउनलोड करिएगा। 23 फरवरी को विश्व प्रसिद्ध संत गुरु गुरु रविदास जी की जयंती मनाई गई। इस जयंती को मनाने के लिए आपको बताएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वाराणसी गए थे। वाराण यूपी में वाराणसी, और वाराणसी में एक जगह है सीर गोवर्धनपुर, वहां पे सीर गोवर्धन, ठीक है ना, सीर गोवर्धनपुर, ये सीर गोवर्धनपुर जो है ये बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के पास पड़ता है। वहां पे इनकी भव्य मंदिर कई सालों से संत रविदास की मौजूद है। इनका वाराणसी में जन्म हुआ था और 1377 ईस्वी में, और इन्होंने सामाजिक दूरी के खिलाफ आवाज उठाया था। इनका वो फेमस लाइन है, मन चंगा तो कठौती में गंगा। इन्होंने ही वो फेमस लाइन बोला है, मन चंगा तो कठौती में गंगा, ठीक है ना, तो कठौती में गंगा, ये रविदास जी महाराज के द्वारा बोली गई प्रसिद्ध लाइन है। रविदास जी को रूही दास के नाम से भी, रैदास के नाम से भी जाना जाता है। समटाइम इनको आप रैदास के नाम से भी सुनोगे, समटाइम इनको आप रूही दास जी के नाम से भी सुनेंगे, ठीक है ना। रैदास जी और रूही दास जी के नाम से भी सुनेंगे। इनकी ग्यारह संत वाणियों को गुरु ग्रंथ साहब में भी इकतालीस, इनकी इकतालीस ऐसी वाणी हैं जो आदर्श वाक्य हैं, जो मानवता के लिए भलाई युक्त हैं, उनको शामिल किया गया है किसमें? गुरु ग्रंथ साहिब में। कभी-कभी ऐसे भी पूछता है किस हिंदू संत की जो वाणी है, जो अच्छी बात है, उसको गुरु ग्रंथ साहब जो सिख धर्म के सबसे इंपॉर्टेंट पवित्र पुस्तकों में से एक है या सबसे प्रमुख है, उसमें इनके इकतालीस गुरुवाणी को शामिल भी गुरुवाणी को किया गया है। तो संत रविदास जी की अभी मोदी जी पहुंचे हुए थे वाराणसी में। मैं तो कई बार बताऊं, जब मैं बीएचयू आता जाता था, मतलब जब मेरा पढ़ाई लिखाई बनारस से चल रहा था, तो मैं बाइक वाइक से आता जाता था, तो कई बार जाम में भी फंस जाता था। तो पूछने पता चलता था साल में एक आध बार, अच्छा आज रविदास जी की जयंती है, तो हम लोग भी पहुंचते थे, बढ़िया खाना वाना मिलता था, दर्शन पूजन उसी में दोस्तों के साथ आनंद लेते थे इनकी, ठीक है ना। तो ये अभी किसकी कौन सी जयंती मनाई गई वो एक बार जरा देख लो, ठीक है ना। अभी किसकी कौन सी जयंती मनाई गई वो एक बार जरा आप लोग देख लीजिएगा। आज शाम से तुम लोग की जो जीडी की क्लास शनिवार रविवार दो दिन डिस्टर्ब रही वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है ना। जीडी और माघ पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। अब इस बार माघ पूर्णिमा आपके इस 24 को पड़ गया तो माघ पूर्णिमा को मनाया गया। 2024 में विश्व शांति और समझ दिवस, यही तो नहीं है हम लोग के पास, न शांति है न समझ है, हम लोग के पास अशांति है और ना समझी है। इसी चीज को बढ़ावा देने के लिए कि भैया शांति रहे, समझ रहे, 23 फरवरी को विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है, world peace and understanding day, ठीक है। ये तेईस, हालांकि मुझे उम्मीद बहुत कम है कि ये एग्जाम में पूछेगा, इसलिए मैं इसके ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान, क्योंकि देखो ना क्वेश्चन देख के समझ में आता है। अब ये जानकारी के लिए, अवेयरनेस के लिए है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। <coughs> ये जरूर पूछ देगा एग्जाम में, और ये पूछा भी है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं होगा किसी को कि हाँ सर ये वाला पूछ देता है, बाकी कोई पूछे ना पूछे ये वाला पूछ देता है। पंद्रह नवंबर महाराष्ट्र सरकार द्वारा हाल ही में किसे महाराष्ट्र भूषण अवार्ड, महाराष्ट्र रत्न अवार्ड रतन टाटा जी को दिया गया। इस बार के जीडी में पूछा भी। महाराष्ट्र भूषण अवार्ड की बात करें लला तो अशोक सर्राफ जी को दिया गया है। तो ये आपके देवेंद्र फडणवीस जी, ये शिंदे जी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, और ये आपके महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री। तो इन्होंने किसे, अशोक सराफ जी को दिया महाराष्ट्र भूषण का प्रतिष्ठित अवार्ड।
अनुभवी मराठी अभिनेता अशोक सराफ जी को महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सम्मानित किया गया मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी के हाथों के द्वारा। इन्होंने मराठी और हिंदी सिनेमा सहित कई थिएटर कार्य भी किए हैं। 2023 के लिए महाराष्ट्र भूषण अवार्ड दिया गया है किसको? अशोक सराफ जी को। अब इससे ज्यादा इसमें इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा, आप याद रखेंगे, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश को वित्तीय अपराधों की निगरानी के लिए वित्तीय कार्रवाई बल एफएटीएफ की निगरानी ग्रे लिस्ट से अलग कर दिया गया? बताइएगा। तो सर ग्रे लिस्ट से अलग किया गया है यूएई को, ठीक है ना, यूएई को ग्रे लिस्ट से अलग किया गया है। तो बस अब इसमें क्या ही है, यूएई मार्च 2022 से ग्रे लिस्ट में था, अब उसको एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से अलग कर दिया गया है कि ग्रे लिस्ट में उनको रखा जाता है जो मनी लॉन्ड्रिंग, धोखाधड़ी या ऐसा लगता है कि शायद ये गलत जगह फंडिंग न कर रहे हों, उनको ग्रे लिस्ट में रखा जाता है, ठीक है ना। अगला, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। एक अगले क्वेश्चन का आंसर करो तब तक तुम लोग। भाई देखो, यूपी पुलिस की क्लासेस जरूर होंगी बजरंग जी, इसी के लिए तो तीन दिन आंदोलन किया गया बाकायदा विधिवत कि भैया यूपी पुलिस की क्लासेस हो जाए। वित्त वर्ष 2025 के लिए इसका राइट आंसर रहेगा 6.5 परसेंट, ठीक है ना। 6.5 परसेंट स्टैनली ने भारत के सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान लगाया। बैंकिंग के क्वेश्चंस आपके पेपर में नहीं आते, ये तो मान लो। एक बार आरबीआई का होता तो मैं सोचता भी कि आरबीआई का है, इसको रट के बैठो, लेकिन बैंकिंग का नहीं आएगा। आप खत्म करिए इसको, आप 2025 के लिए 6.5 जबकि 24 के लिए 6.9 है, बस इतना याद रखो। बैंकिंग रिलेटेड बहुत ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इस क्वेश्चन से तुम लोग को। नेक्स्ट पॉइंट पे, हाँ बल्कि तुम इसका जरूर याद रख सकते हो, विश्व बैंक का अगर रखना ही है तो स्क्रीनशॉट ले लो, शायद तुम्हें काम आ जाए। अच्छा, इन सब में क्या रहता है ना कि ये जो हैं झट से एक एक दो दो महीना में अपडेट मार देते हैं। अब हम एसएससी वालों को बैंकिंग के न्यूज से उतना मतलब होता नहीं है, आता ही नहीं है तो क्या मतलब रखें हम लोग। अब ये अपडेट भी मार देते हैं, पहले बोलेंगे इतना, फिर बोलेंगे इतना परसेंट है, पैसा रुपया खर्च हो रहा है तो किनारे करो इनको भाग। वर्ष 2024 के लिए लता मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सर सुरेश वाडकर जी को, जो कि प्रसिद्ध गायक बॉलीवुड के हैं, सुरेश वाडकर जी। दिग्गज पार्श्व गायक सुरेश वाडकर को 2024 के लिए ज्ञान साम्राज्ञी लता मंगेशकर पुरस्कार से, ठीक है ना, गान साम्राज्ञी गाने में जो हमारी सुप्रीम है लता मंगेशकर जी, उनके नाम पे जो अवार्ड है लता मंगेशकर जी पुरस्कार, उससे सम्मानित किया गया है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी, और उसी में जिसमें अशोक सराफ जी को महाराष्ट्र भूषण का अवार्ड दिया गया है वो। अब इनको चूंकि लता मंगेशकर पुरस्कार की इनामी राशि क्या है ये आपसे पूछ सकता है, पांच लाख रुपए इनामी राशि, ठीक है मेरे भाई, पांच लाख रुपए।
अन्य आ, ये चूंकि मैं 24 और 25 फरवरी को लखनऊ में, मतलब कि 22 को आपके ही पहुंच गया था, 23 तारीख, 23 से लेकर के 24 25 ये मेरा लगभग समय बीता लखनऊ में इको गार्डन में। अब उस समय चूंकि मैं नहीं था, यूपी पुलिस वाले आंदोलन में था, तो कम से कम वहां का दोहरा तो लिया जाए एक बार, ताकि हम लोग से कुछ छूटे ना। फिर कल से पूरी एनर्जी के साथ हम लोग इसमें लगेंगे। आइए चलिए एक बार दोहराते हैं। हाल ही में चांद पर पहला कमर्शियल अंतरिक्ष यान भेजने वाला देश कौन बन गया है? सर ये ऑप्शन अमेरिका बना है। इसको बस रिवीजन करेंगे, ठीक है, रिवीजन करेंगे। अगले पे जाएंगे। दोस्ती 16 नामक त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास भारत, श्रीलंका और किस देश के बीच आयोजित किया गया है? ठीक है ना, तो किस देश के बीच? मालदीव के बीच। अगला, बीस हजार से अधिक जनजातीय छात्रों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से अर्जुन मुंडा और सर्बानंद सोनोवाल किस शहर में संयुक्त पहल को लॉन्च किए हैं? सर दिल्ली में लॉन्च किए हैं। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के सत्तरवें संस्करण में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है? सर बेस्ट एक्टर का अवार्ड शाहरुख खान को दिया गया है। निम्न में से किस राज्य में सातवें उत्तर पूर्व युवा महोत्सव 2024 का आयोजन किया जा रहा है? Sir A option Tripura. Bharat के पहले 360 डिग्री इमर्सिव इमर्सिव डोम थिएटर का उद्घाटन, डोम के स्ट्रक्चर का है, डोम डोम थिएटर का उद्घाटन सर ये किया जा रहा है चेन्नई में, ठीक है, चेन्नई में। अगला, मनोहर जोशी निम्न में से किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? सर मनोहर जोशी जी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा ये बात देख लेना। अगला, भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर निम्न में से कौन बन गई है? महिला पिच क्यूरेटर बनी है आपके जैनसिथा कल्याण जी। अभी हाल ही में कौन सतर्कता आयुक्त, ठीक है, विजिलेंस कमिश्नर बने हैं, सतर्कता आयुक्त बनाया गया ए एस राजीव को। एशियाई आर्थिक संवाद के आठवें संस्करण का आयोजन निम्न में से किस शहर में किया जाएगा? बताइएगा। आठवें संस्करण, आठवें संस्करण का आयोजन पुणे में। ये मैं दोहरवा रहा हूं 24 और 25 तारीख का। रीजन है कि ये मैं एब्सेंट था इन दिनों में, लखनऊ में बैठा हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव के पांचवें संस्करण का आयोजन किस देश में किया जाएगा? सर वो तो निश्चित तौर से भारत में हो रहा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव। हाल ही में किसके द्वारा क्षमता निर्माण योजना को लॉन्च किया गया है? सर अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा। निम्न में से कौन हाल ही में जारी की गई रेटिंग में सबसे लोकप्रिय वैश्विक नेता बने हैं? भैया वोटिंग तो इन्हीं के पास है, तभी तो ये कह रहे हैं 2024 400 पार। खैर वो विश्व की बात है। भारत के सबसे बड़े ड्रोन पायलट प्रशिक्षण संस्थान को निम्न में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सर वो लॉन्च किया गया है आईआईटी गुवाहाटी के द्वारा। छात्रों के तनाव को कम करने के उद्देश्य से किस राज्य ने बैगलेस स्कूल पहल को लाया है? सर मध्य प्रदेश सरकार ने लाया है बैगलेस स्कूल पहल, ठीक है।
तो ये आपका सारा सेशन था और आज शाम हम लोग जीडी के लिए मिलेंगे। हम भी आ चुके हैं लखनऊ से लौटकर, अतुल सर भी आ चुके हैं। और आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, Y one eight two coupon code मेरा है और इसके द्वारा आप अड्डा के किसी भी प्रोडक्ट पे 78 से 80% ऑफ लेकर के वो प्रोडक्ट ले सकते हैं। अगर आप बुक और टेस्ट सीरीज लेते हैं तो Y one eight two S coupon code का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। आज शाम में मिलेंगे हम 7 बजे आपको जीडी के सेशन में और यूपी पुलिस के लिए भी किया जाएगा, ठीक है ना। Thank you so much. अपना और अपनों का ध्यान रखना। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।